इस मॉड्यूल में हम बात करेंगे कि Social Entrepreneurship में आइडियाज़ जनरेट करना और फिर उनको असेस करना, उनकी जो वायबिलिटी है बीइंग इम्प्लीमेंटेबल आइडियाज़ यानी Recognizing Opportunities, वो सेंट्रल है, बेहद अहम है। कोई भी आइडिया जो है वो Social Entrepreneurship में ज़रूरी नहीं है अच्छा आइडिया हो यानी वो इम्प्लीमेंटेबल हो या प्रैक्टिकल हो। इस मकसद के लिए हर आइडिया को अलग से देखना होगा, उसको असेस करना होगा। इसके लिए बाकायदा कुछ फॉर्मल टूल्स हैं जिन पर हम अगले कुछ मॉड्यूल्स में बात करेंगे। इस मॉड्यूल में हम Social Entrepreneurship में आइडियाज़ की असेसमेंट जो है उसकी इनफॉर्मल तरीक़ों पर बात करेंगे। Social Entrepreneurship में आइडियाज़ को अपॉर्चुनिटी में ट्रांसलेट करने के लिए या उनकी वायबिलिटी असेस करने के लिए ज़रूरी नहीं है कि फॉर्मल असेसमेंट ही की जाए। सोशल एंटरप्रेन्योर्स जो बेसिकली बुनियादी तौर पर एक क्वालिटी उनके अंदर होती है, जैसे हमने पिछले मॉड्यूल में बात की थी एंटरप्रेन्योरियल क्वालिटी, उसकी बिना पर वो उन आइडियाज़ को इनफॉर्मली थिंक थ्रू करते रहते हैं, यानी वो उनके बारे में सोचते रहते हैं और ज़रूरी नहीं है ये कॉन्शियस लेवल पे एक एफर्ट हो। इसको मैं एक केस स्टडी के ज़रिए से वाज़े करूँगी। यह केस है एलिसन लिंच का, New York women's social entrepreneurship incubator. Alison Lynch जो है वो एक खातून बिजनेस ग्रेजुएट, एमबीए डिग्री उनके पास न्यूयॉर्क के एक अच्छे स्कूल से, वेरी सेल्फ अश्योर्ड पर्सन। कई दफ़ा उन्होंने सोचा कि वो Social Entrepreneurship करना चाहती हैं, बिजनेस नहीं करना चाहती, जॉब नहीं करना चाहती, लेकिन समहाउ she was reluctant. कुछ ना कुछ ऐसा हो जाता कि वो उसको कर नहीं पाती थी। वो जो कहते हैं ना एक लास्ट लीप, वो उनसे नहीं ली जाती थी। एलिसन के अपने लफ्ज़ों में, मैं कई दफ़ा मैंने सोचा कि मैं कोई सोशल एंटरप्राइज़ शुरू करूं, इसके लिए मैंने कई दफ़ा जॉब भी छोड़ दी कि अब जब मैं जॉब छोड़ दूंगी तो मेरे पास इंसेंटिव होगा कि मैं एक पुश होगी कि मैं अपना एंटरप्राइज़ शुरू करूं और मैं सोशल एंटरप्राइज़ करूंगी, लेकिन मैं नहीं कर सकी।
जब मैंने इस बारे में सोचा तो मुझे एहसास हुआ कि I felt alone. मुझे लगता था मैं अकेली हूँ, मैं उन लोगों के साथ कनेक्टेड नहीं हूँ जो Social Entrepreneurship में काम करते हैं, मैं उस इंफॉर्मेशन के साथ कनेक्टेड नहीं हूँ जो Social Entrepreneurship को शुरू करने के लिए चाहिए, मुझे उन रिसोर्सेज का नहीं पता, मुझे टैक्स और फाइनेंशियल इम्प्लीकेशंस, इन चीज़ों का जो कि Social Entrepreneurship के हवाले से स्पेसिफिक हैं, मुझे उनके बारे में इंफॉर्मेशन नहीं है। ये जो और फिर साथ ही वो कहती हैं कि उन्होंने जब सोचा तो उन्हें समझ आया कि बिज़नेस स्कूल में उनके जो एमबीए के क्लास फेलोज़ थे वो ज़्यादातर मर्द थे, उनमें से कोई खातून नहीं थी, वो अकेली खातून थी। और उनमें से जो मेल बिजनेस ग्रेजुएट्स थे, अगर उनमें से किसी ने सोशल एंटरप्राइज शुरू किया तो वो अपने मेल और जो कोलीग्स थे उनके साथ शुरू किया। ये जो एहसास था उनका कि being female, she is alone, she does not have access to information, to resources, उससे उनको एक आइडिया आया। सो, क्योंकि वो शुरू से उस बात को सोचती रहती थी इनफॉर्मली, कहीं बैठ के नहीं, कोई टूल्स यूज़ करके नहीं, फाइनली she realise कि उन्हें किस चीज़ की ज़रूरत है। आइडिया क्या था कि वो एक इंक्यूबेटर शुरू करें जो ख़वातीन को, उनके जैसी ख़वातीन को जो कि सोशल एंटरप्राइज़ में आना चाहती हैं, उन्हें नेसेसरी नॉलेज, स्किल्स, रिसोर्सेज और कनेक्शंस फ्राहम करे, जिससे वो एम्पावर्ड महसूस करें। और वो जो इतना लंबा अरसा एलिसन ने ख़ुद रिलक्टेंटली गुजारा था, करूँ ना करूँ, करूँ तो क्या करूँ, किस तरह करूँ, वो टाइम जो है उसमें एक फॉर्मल हेल्प ख़वातीन को अवेलेबल हो। नतीजे के तौर पे New York women social entrepreneurship incubator शुरू किया। पहली क्लास में छः ख़वातीन एनरोल हुई। वो ख़वातीन जो हैं ओबेसिटी पे सोशल एंटरप्राइज़ शुरू करने से लेके इंडिया में ख़वातीन को तालीम देने तक हर किस्म के सोशल एंटरप्राइजेस करना चाहती थी। एलिसन ने लोगों को जमा किया जो एक्सपर्ट्स थे, जिनके पास रिसोर्सेज थे, और इन ख़वातीन से इंट्रोड्यूस कराया। और by the time they graduated उनके पास वो नेसेसरी स्किल्स, वो इंफॉर्मेशन, वो रिसोर्सेज मौजूद थे जिनके ज़रिए से वो अपना सोशल एंटरप्राइज शुरू कर सकती। And Alison had her own enterprise as well. तो इस छोटी सी केस स्टडी से आप समझ सकते हैं कि आपको बाकायदा कहीं कोई जाके कोई टूल्स के ज़रिए से असेसमेंट करने की ज़रूरत नहीं है। आप अगर अपने आइडिया को सोचते रहते हैं, उसको इनफॉर्मली एवेलुएट करते रहते हैं कि क्या चीज़ है जो आपको रोकती है या क्या चीज़ है जो आपको पुश करती है कि आप सोशल एंटरप्राइज़ शुरू करें, तो आप Social Entrepreneurship जो है उसमें आ सकते हैं। मुख्तसर एलिसन की केस स्टडी से ये बात मैंने डिमॉन्स्ट्रेट करने की कोशिश की कि Social Entrepreneurship के जो आइडियाज़ हैं उनकी वायबिलिटी चेक करने के लिए अगरचे फॉर्मल टूल्स अवेलेबल हैं जिनको हम आगे चलकर डिस्कस करेंगे, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि आप कोई फॉर्मल असेसमेंट करें। अगर आप उनको केयरफुली थिंक थ्रू करें तो आपको समझ आ जाती है कि आपकी क्या स्ट्रेंथ्स हैं, कहाँ पर कमी है, किस चीज़ की ज़रूरत है जिसके ज़रिए से आपका आइडिया जो है वो अपॉर्चुनिटी में ट्रांसलेट हो सकता है। Thank you.